नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने फास्ट इन इंडिया यूटुब चैनल पर वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें आज हम इस वीडियो के मादम से जानेंगे कि भ भारती सेना के पहले कमांड़ा इंचीव थे। इन्होंने 1947 के भारत पाकिस्तान युद्ध में भारती सेना का नेतग्र किया। 1949 में इने भारती सेना का कमांडा इंकीप निउक्त किया गया था बहें भारती सेना के केबल दो अधिकारियों में से एक है जिने फील मार्सल की पांसतारा रेंग से समानित किया गया है के एम करियप्पा का प्रारंबिक जीवन करियप्पा का जन में 28 जन्वरी 1899 को कड़गू कुर्ग में हुआ था जो कोडंद बंस के किसानों के परिवार में थे उनके पिता मडप्पा ने राजस्प भिवाग में काम किया उन्हें अपने रिस्तारों के द्वारा चिम्मा के नाम से सम्मोधित किया जाता था 1917 में मदी केरी के केंद्री उच्छे बिद्धाले में अपनी सिक्षा पूरी करने के बाद और हुनें अपनी सिक्षा को आगे बढाने के लिए चैनले के प्रिसिडेंसी कोलेज में एडिमिसन लिया केम करियप्पा का मिलेटरी केरियर करियापपा ने 1 दिसम्बा 1919 को इशना तक किया और उन्हें एक आइस्थाई कमिसन परदान किया गया इसके बाद 9 सितम्बा 1922 को एक इस्थाई कमिसन परदान किया गया यह कमिसन 17 जुलाई 1920 से प्रभावी हुआ यह उन बिटिस अधिकारियों से करियापपा का रेंग जूनियर बनाने के लिए किया जो 16 जुलाई 1920 को रोयल मिलेटरी कोलिस सेंड हर्स्ट से इसना तक हुए थे उन्हें पहले आइस्था लेटरेंड के रूप में बंबई मुंबई में 88 बिकनाटक इन्फेंटरी की दूसरी बडालियन में निवत किया गया था उन्हें एक दिसम्बा 1920 को आइस्था लेटरेंड के रूप में पदनित किया गया था बाद में उन्हें दो गटे 125 नेपियर राइफेल्स में इस्तानादरित कर दिया गया जो मई 1920 में मोसुपडामिया बटमा इराक में इस्तानादरित हो गई थी उन्हें 17 जुराई 1921 को लेफ्टियन के रूप में परनित किया गया था भारत लोटनें पर करियाप्पा को जुन 1922 में 37 बे पिल्स और बेल्स ओन डोगरास के पत्पर निउट किया गया जुन 1923 में करियाप्पा को एक बट साथ राजपूतों में इस्तानादरित कर दिया गया जो उनकी इस्ताई रेजिमेंट बन गई 1925 में करियाप्पा यूरोप दोरे के साथ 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 सेज़क तुराज अमेरिका जापान और चीन भी गए उन्होंने विविन देशों में बड़ी संख्यास में सैनिकों और नागरिकों से मुलाकात की यह दोरा उनके लिए एजुकेशन साबित हुआ उन्हें एक बिडिस अधिकारी की पत्नी द्वारा कीपर उपनाम दिया गया क्योंकि उन्हें उनका नाव उचायं करने में मुश्किल होती थी जबकि उस समय केम करियाप्पा फतेगड में सेवा कर रहे थे एक मैं 1945 को करियाप्पा को ब्रेगेडियर के रूप में पतनित किया गया था जो रेंक प्राप्ट करने वाले पहले भारती आधिकारी बन गये आखिरका नामबर में करियाप्पा को बजरिस्तान में बन्नु फ्रेंटियर बिग्रेड का कमंडर बनाया गया 1947 में कर्यापपा उन दो भारतियों में से पहले थे जिने उने बिटेन के केमली में इंपीरियल डिफेंस कोलेज में उच्चे कमान पार्ठी करम का प्रक्षेचन लिया था इंपेरियल डिफेंस कोलेज में उन्हों ने जो अनुवर प्राप्त किया उसके साथ कर्यपपा ने मैसूस किया कि बिवाजन के दोरान भारतिय सेना को बिवाजित करने से दोनों पक्षों पर बिनासकारी प्रिभाप पड़ेगा 30 जुलाई 1947 को कर्यपपा को मेजर जनरल के पत पर पड़नित किया गाया था भारति सेना की एक लड़ाकु साखा में बिवेड़ेगर मौंब अकबर खान और महरास स्री राजेंदर सिंग जड़ेजा के साथ इस पत पर पड़नित होने वाले पहले भारतियों में से एक थे पर परनित होने पर उन्ने पूरवी सना के कमांडर के रूप में निउट किया गया सुम ने तरन्त इसे पस्चीमी कमांड का नाम दिया और अपने मुखारे को जम्मु स्तांदरित कर दिया बाद में उन्होंने लेफटरेंड जनरल S.M. ओधंपुर में स्रीनागेज उन्होंने लेफटरेंड जनरल कॉन्डेरा सुभईया थिमिया को जी ओसी जम्मू और कस्मीर बल बाद में 19 पी दिविजन के रूपे नियूद किया और आत्मा सिंग को G.O.C. जम्मू डिविजन बाद में 25 भी डिविजन के रूपे नियुक किया उन्होंने नोसेरा, जंगर, पुझ, जोजीला, द्रास और कारगिल चेत्रों पर कबज़े करने के लिए तीन आउप्रेशन किये, आउप्रेशन कीपर, ईजी, एड़, बाइसन को लुँच किया कस्मीर से पाकिस्तानी सेनाओ को पूरी तरा से बाहर निकालने की योजना बनाए की थी लेकिन सहीट तुराज अमेरिका के हस्तिशेप से उन्हें रोक जिया गया था कमेंडर इनचीफ भारतिय सेना जब लेटरें जनरल सर राय बूचर की भारतिय सेना के CNC के रूप में निकती जन्वरी 1949 में समाप्त होने वाली थी तो उन्होंने भारतिय के इससा बदलने का निड़ने लिया गया करिपा ने भारतिय सेना के पहले मूल कमेंडर इनचीफ के रूप में पदभार समाला जितिंग करिपा ने 15 जन्वरी 1949 को भारतिय सेना के बागडर समाली उसे आधिकारिक रूप से सेना दिवस के रूप में चिनिर के गया और पिर्थी बस इसे सेना दिवस के रूप मनाया जाने लगा सेना के पुभूंत के रूप में करियप्पा ने 1949 में टेट औरियल सेना के गठन में महिज़पूर भूमी का निवाई थी सेवा निव्रत होने से पहले उनके बेटे और बेटी के साथ राजपूर रेजिमेंटल सेन्टर में अपने मूल राजपूर रेजिमेंट को बिदाई दी सेवा निव्रत्ति के बाद और मृत्यों लवत तीन भारती सेना के साम करियप्पा का गडबंदन लवक तीन दस्कों की अब्दी में फेला था जिसके दोरान उन्होंने कर्मचारियों और कमान के काम का ब्यापक अनुवप था 1953 में अपनी सेवा निव्रत्ति के बाद और उन्होंने 1956 तक आस्टलिया निव्जिलेंट में भारत के उच्चायों के रूप में कारे किया पूर्ण सेनिकों के कल्याण की और एक दिश्टिकोंड के साथ करिया पान्या 1964 में इंडियन एक्स सर्विसमेंन लीग आई एस एल की स्थापन की बहे पुर्णवास विवाग बात में महा नितिसाले एक अंतर सेवा संगठन के विवाग के आतिन इस्थापत करने की में भी महिरपूर भूमिका निवाते थे भूतपूर सेनिकों सेनिक कल्याण अच्छा मंताड़े जो सेवा निर्ब्रत सेनिकों विशेश रूप सेवा निर्ब्रत युवाओं के पुनलबास के आसपास के विविन मुद्धों की देखवाल करता था करियप्पा ने कई विदेश सी देशों में ससस्तर बलो के पुना संगठन में भाग लिया उन्हें अमेरिकी राश्पती हैरी एस्ट्यू में द्वारा मुख्य कमाड़ा इंचीव की डिग्री में लीजिन और मेरिट से समायत क्या गाया था 28 अपल 1986 को राश्पती भावन में आज युद एक विदेश निवेस समारों में भारत सरकार ने करियप्पा को फिल मार्सल की रेंग से समायत किया राश्प के लिए उनके द्वारा की गिस्वानी सेवा के लिए 1991 में करियप्पा का स्वास्त बगणने लगा बैगाठिया और हिद्य की समस्या से पेडित थे 15 माई 1993 को बेंगलूर कमान अस्पिदार में उनकी नीन में मित्य होकी जहां बे कुछ बर्स्तों से अपना उप्चा करा रहे थे उनके सब को अंतिमन संस्कार दो दिम बाद मदी केरिय में किया गया फिल्म आर्थर के एम करियप्पा पेले भारती आर्मी चीफ भी माना जाता है केम करिया पद्वारा प्राप्त कि गए सम्मान जनरल सर्विस मेडल 1947 इंडियन इंडिपेंडेंस मेडल ओर अप दा बिटिस एमपायर 1949 से 1945 स्टार आवर्ड बरमा स्टार वार मेडल इंडियन सर्विस मेडल लीजिन आफ मेरिट्स चीफ कमांडर केम करिया पाके कुछ इसमें एक फोटोग्राप से वह अपने साथियों के साम बात्चित करते हों दिख रहे हैं और दूसरी तश्विर में बहेर राश्पति द्वारा फिल्ड मारसल की एंग प्राप्त करते हुए धन्यवाद वीडियो देखने के लिए आपको वीडियो कैसे लगी मुझे कमें करें धन्यवाद